Thyroid and men यानी कि मर्दों में थायराइड, ये टॉपिक अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि अक्सर लोगों को लगता है कि थायराइड का प्रॉब्लम जो है ये महिलाओं का प्रॉब्लम है और इनफैक्ट अगर कोई मर्द को थायराइड डायग्नोज होता है तो आके क्लिनिक में सबसे पहले सवाल पूछते हैं, डॉक्टर ये तो सिर्फ महिलाओं में होता है, मुझे ये कैसे हो गया? वेल, आज का हमारा वीडियो यही टॉपिक पे आधारित है कि कैसे थायराइड का प्रॉब्लम मर्दों में आ सकता है और क्या ये प्रॉब्लम औरतों के जैसे ही ठीक करना ज़रूरी है या इसको ठीक करने के लिए और बहुत सारे अप्रोचेस हम इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ जब भी मर्दों में थायराइड का प्रॉब्लम आता है तो क्या उनके लिए भी सिर्फ थायराइड की दवा काफ़ी है या उसके लिए और भी अप्रोच की ज़रूरत है। साथ ही साथ क्या मर्दों में थायराइड से होने वाले कोई ऐसे स्पेसिफिक लक्षण हैं जो औरतों में नहीं आते? ये सब आज हम डिटेल में बात करेंगे। नमस्ते दर्शकों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल। मैं हूं आपकी host doctor Tanvi Mayur Patel, endocrinologist यानी कि हार्मोन विशेषज्ञ डॉक्टर Mumbai से। तो सबसे पहले क्या थायराइड का प्रॉब्लम मर्दों में आ सकता है? जवाब है जी हाँ, डेफिनेटली आ सकता है। देखिए, थायराइड प्रॉब्लम कोई जेंडर प्रॉब्लम नहीं है कि ये मर्दों में नहीं होगा, लेकिन हाँ, मर्दों के मुताबिक औरतों में ये प्रॉब्लम थोड़ा ज़्यादा कॉमनली पाया जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये प्रॉब्लम मर्दों में नहीं आता है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हाइपोथायरॉयड और मर्दों में क्या यूनिकनेस है। तो सबसे पहले कि अगर कोई भी पुरुष को Hypothyroidism आता है तो सबसे पहले वो यही एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि ये प्रॉब्लम हमें हुआ है। साथ ही साथ जब भी मर्दों में थायराइड प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है तो बहुत से ऐसे लक्षण आते हैं जो अक्सर जनरल वेलबींग के रिलेटेड होते हैं या तो फिर और कोई हॉर्मोन्स के रिलेटेड होते, और इसीलिए ज़्यादा करके थायराइड पे लोग ध्यान नहीं देते। तो क्या ऐसे लक्षण हैं जो मर्दों में स्पेसिफिकली पाए जाते हैं अगर आपको थायराइड प्रॉब्लम है तो? सबसे पहले है आपको fatigue, टायर्डनेस, थकावट लग सकती है। धीरे धीरे आपको ऐसा लग सकता है कि आपकी जो स्ट्रेंथ थी, जो ताकत थी, वो कम है। अब ये कैसे महसूस होगा? तो अगर आप जिम जा रहे हैं तो आप ऑब्जर्व करेंगे जितना वेट लिफ्टिंग आप शायद से पहले कर पा रहे थे उतना आप नहीं कर पा रहे।
या तो फिर ओवरऑल आपको आपकी स्ट्रेंथ जो है वो कम होती लगती है। साथ ही साथ अगर आप मसल की बात करें तो ऐसा लगेगा कि आपकी मसल मास जो है कम हो रहे है, आपकी बाजू है जहाँ पे बाइसेप्स मसल्स जो होती है, आपको ऐसा लगेगा कि आपकी बाजू है और हर बॉडी की मसल्स जो है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। अगर आप मानसिक लेवल की बात करें तो हो सकता है आपको मूड में प्रॉब्लम आ गए, परिवर्तन आए, डिप्रेशन जैसा लग सकता है, चिड़चिड़ापन हो सकता है। साथ ही साथ अगर थायराइड प्रॉब्लम है तो इसके वजह से आपकी जो सेक्स की जो कामना होती है, जिसको हम लिबिडो कहते हैं, वो कम हो सकता है। साथ ही साथ अगर हार्मोनल गड़बड़ ज़्यादा है तो इसके वजह से आपको इनफर्टिलिटी, बांझपन हो सकता है, आपका स्पर्म काउंट कम हो सकता है और आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी भी समस्या आ सकती है। ये सभी समस्याएं जो है वो स्पेसिफिकली मर्दों के रिलेटेड है और अक्सर लोगों को लगता है कि ये सभी सिम्टम्स जो है ये एज के हिसाब से हो रहे हैं और ये एजिंग प्रोसेस है और इसके वजह से बहुत सी बार ध्यान नहीं दिया जाता। लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर आप आपके हॉर्मोन्स की जांचें कराएंगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे आपकी थायराइड की गड़बड़ें हैं। ठीक है, तो अब ये जानते हैं कि कैसे थायराइड की वजह से ये सभी लक्षण आते हैं। इनफैक्ट देखिए, ये सभी जो लक्षण जो स्पेसिफिक मर्दों में होते हैं ये काफ़ी कोइंसाइड करते हैं मर्दों में होने वाले टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी, यानी जिसको हम मेडिकल भाषा में हाइपोगोनाडिज्म कहते हैं। तो अक्सर आपको हाइपोगोनाडिज्म है तो भी यही सब लक्षण आएंगे जो मैंने अभी बताए। तो क्या हाइपोगोनाडिज्म थायराइड के मरीजों को ज़्यादा कॉमन है? जवाब है हाँ। इनफैक्ट अगर आपका थायराइड हार्मोन कम रहेगा तो उसके वजह से आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी कम होगा, यानी ये दोनों टी, टी फॉर थायराइड और टी फॉर टेस्टोस्टेरोन बहुत अच्छे से जुड़े हुए हैं। और अक्सर हाइपोथायरॉयड जब तक ट्रीट नहीं होता, हाइपोगोनाडिज्म कहीं ना कहीं रहता है और मर्दों के ये प्रॉब्लम्स कंटिन्यूस चलते रहते हैं। साथ ही साथ क्योंकि आपकी मेटाबॉलिज्म कम हो जाएगी, आप ये एक्सपीरियंस करेंगे कि आपका वज़न बढ़ते जा रहा है, पेट के यहाँ पे एब्डोमिनल ओबेसिटी आ रही है और जो भी आप मेहनत कर रहे हैं आपका वज़न कम ही नहीं हो रहा। ये सभी लक्षण हाइपोथायरॉयड और हाइपोगोनाडिज्म के होते हैं। साथ ही साथ जो थायराइड हार्मोन है ना, हमारे शरीर का बहुत ही इम्पॉर्टेंट हार्मोन है और ये एक इम्पॉर्टेंट हार्मोन की गड़बड़ पुरुषों के सबसे महत्वपूर्ण हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को कम कर देता है।
साथ ही साथ लो थायराइड हार्मोन की वजह से आपके शरीर में इंसुलिन वाले हार्मोन की मात्रा भी बढ़ने लग जाती है और इसके वजह से धीरे धीरे करके आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस आ सकता है और ये इंसुलिन रेजिस्टेंस और Hypothyroidism दोनों मिलके जो टेस्टोस्टेरोन की संख्या को बहुत ही ज़्यादा कम करते हैं। तो ये तो है प्रॉब्लम। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, इस पे बात करते हैं। अक्सर मेरे वीडियो में लोग कमेंट में लिखते हैं, मैम आप ज़्यादा करके प्रॉब्लम बताते हैं। तो ऑफ कोर्स सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि प्रॉब्लम क्या है। अगर आपको प्रॉब्लम पता है तो ही आप उसकी ट्रीटमेंट की खोज पड़ताल करेंगे, है ना। तो प्रॉब्लम जानना उतना ही ज़रूरी है जितना कि सॉल्यूशन को हम जानें, वरना तो आप ट्रीटमेंट कराते रहेंगे और आपको यही पता नहीं कि आप ये क्यों कर रहे हैं, वो भी एक गलत बात है, है ना। तो ये हमने देखा कि कैसे मर्दों में थायराइड की वजह से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी आती है। तो ये तो हो गए आपके लक्षण। जैसे कि मैंने बताया, ये लक्षण कभी-कभार लोगों को लगता है उम्र के साथ में हो रहा है या तो और कोई हार्मोन्स की गड़बड़ी के वजह से हो रहा है। तो कैसे पता चलेगा कि ये जो गड़बड़ी है ये आपकी थायराइड के स्पेसिफिक है? बहुत आसान तरीका है, उसके लिए आप जांच करा सकते हैं आपकी खून की जांच। तो खून की जांचों में सबसे पहले आपको डिटेल में आपकी थायराइड को इवैल्यूएशन करना है। तो उसमें हम टेस्ट कराएंगे थायराइड फंक्शन टेस्ट, जिसमें आ जाता है TSH, free T three, total T three, free T four और टोटल टी फोर। ये पूरा थायराइड फंक्शन टेस्ट हो जाता है। अगर डॉक्टर को लगता है आपको ऑटो इम्यून वाला थायराइड प्रॉब्लम है तो वैसे केसेस में तीन एंटीबॉडीज़ की जांचें करवा सकते हैं। ये केस टू केस डिपेंड करता है। Anti TPO antibody, anti thyroglobulin antibody and TSH receptor antibody, ये तीनों टेस्ट एंटीबॉडीज़ की टेस्ट होती है। इसके अलावा आपके शरीर में ये देखा जाएगा कि इंसुलिन लेवल की मात्रा कैसी है, तो इसके लिए आपको फास्टिंग इंसुलिन कराया जा सकता है। साथ ही साथ होमा आईआर वाली एक टेस्ट होती है जिससे हमें पता चलता है कि आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है या नहीं। साथ ही साथ आपके शरीर में जो इन्फ्लेमेटरी यानी अंदरूनी सूजन लाने वाली टेस्टिंग कराई जा सकती है, जिसमें आ जाता है H S C R P यानी high sensitive C reactive protein, इसकी भी टेस्ट करते हैं। साथ ही साथ ब्लड शुगर चेक करा जाएगा और H B A one C जो तीन महीने की एवरेज ब्लड शुगर टेस्ट होती है। अब चलते हैं आपके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की तरफ। तो ऐसे केसेस में कुछ और टेस्ट कराई जाती है, जैसे सबसे पहले आ जाती है एलएच हार्मोन, जो एक पिट्यूटरी ग्रंथि जो हमारे दिमाग के अंदर स्थायित है उसका हार्मोन है। एलएच हार्मोन आपके शरीर के टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को प्रोडक्शन में इम्पॉर्टेंट है। तो अगर एलएच हार्मोन में गड़बड़ है तो भी आपके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन में गड़बड़ आ सकती है। तो एलएच वाला हार्मोन कराया जा सकता है। दूसरा है प्रोलैक्टिन हार्मोन। ये भी हार्मोन हमारे दिमाग के स्थायी पिट्यूटरी ग्रंथि में से आता है। उसके अलावा और एक इम्पॉर्टेंट प्रोटीन है जिसको हम कहते हैं एस एच बी जी, यानी कि सेक्स हार्मोन बाइंडिंग ग्लोब्यूलिन। ये एक प्रकार का प्रोटीन है, ज़्यादा करके आपका लिवर बनाता है। अभी लिवर की हेल्थ भी बहुत ज़रूरी है। अगर लिवर की हेल्थ अच्छी नहीं रहेगी तो आपको एस एच बी जी प्रोटीन की मात्रा में गड़बड़ी आ सकती है। इसीलिए आपके केस टू केस डिपेंड कर सकता है और डॉक्टर आपको लिवर फंक्शन टेस्ट की भी सजेशन कर सकते हैं। खास करके अगर आप अल्कोहल यानी दारू का सेवन कर रहे हैं और अगर आपको फैटी लिवर जैसी कोई समस्या है तो एस एच बी जी के लेवल में परिवर्तन आता है। उसके बाद में बढ़ते हैं सबसे महत्वपूर्ण हार्मोन, वो है आपका एंड्रोजन हार्मोन, जिसमें टेस्ट करेंगे टोटल टेस्टोस्टेरोन और फ्री टेस्टोस्टेरोन। ये सभी panel of the test important है ये देखने के लिए कि क्या हाइपोथायरॉयड की वजह से आपको लो टेस्टोस्टेरोन आया है या नहीं आया है। ऑफ कोर्स ये आपके केस टू केस डिपेंड करता है, कुछ टेस्ट प्लस माइनस हो सकती है, वो आपके ट्रीटिंग endocrinologist डॉक्टर्स बताएंगे। तो जब ये सभी पूरी पैनल ऑफ द टेस्ट करते हैं तो काफ़ी आपकी हार्मोन हेल्थ का अच्छा सा खुला चिट्टा बाहर आ जाता है, पता चलता है कि इंटरनली आपकी बॉडी कैसी है। देखिए, बहुत सी बार क्या होता है, ऐसे लक्षण आते हैं तो अक्सर खास करके जब लड़के लोग जिम जाते हैं तो रॉन्ग सप्लीमेंट्स इधर उधर के लेने शुरू कर देते हैं। ऐसे सप्लीमेंट्स आप नहीं शुरू कीजिए क्योंकि उससे शायद से आपको उतना बेनिफिट ना हो। उसकी जगह पे आप आपके हार्मोन्स की पूरी डिटेल में जांच कराइए और नज़दीकी हार्मोन विशेषज्ञ डॉक्टर की हेल्प लेंगे तो आपको मेडिकली कोई प्रॉब्लम है या नहीं ये उभर के बाहर आएगा और आपको राइट गाइडेंस मिलेगा। क्योंकि अक्सर हमने ये लो टेस्टोस्टेरोन की वजह से खास करके जिम वाले व्यक्ति बहुत ज़्यादा wrong dosage of the medicine लेते हैं और आगे चल के ज़्यादा प्रॉब्लम्स और दिक्कत लेके आते हैं। तो सबसे पहले ये सब टेस्ट कराइए और देखिए कि क्या प्रॉब्लम है। क्योंकि आज का हमारा टॉपिक हाइपोथायरॉयड और मर्दों के लिए है तो सबसे पहले हम ट्रीटमेंट यानी उसमें बात करेंगे थायराइड की। तो सबसे पहले अगर आपका थायराइड ठीक नहीं है, अगर थायराइड की रिपोर्ट्स में गड़बड़ आई है और अगर आपको हाइपोथायरॉयड या तो अंडर एक्टिव थायराइड आया है तो सबसे पहले डॉक्टर्स जो है आपकी ट्रीटमेंट शुरुआत करेंगे।
अब ट्रीटमेंट की जब शुरुआत करते हैं तो ज़्यादा करके हम लीवोथायरॉक्सिन, जिसको टी फोर हार्मोन कहते हैं, इसका रिप्लेसमेंट शुरू करते हैं। इसको हम थायराइड हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी भी कहते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको अंडर एक्टिव थायराइड आया है या तो फिर सब क्लिनिकल हाइपोथायरॉयड आया है तो आपके केस के हिसाब से डॉक्टर आपकी दवाओं का डोज सुनिश्चित करेंगे। अब जैसे ही डोज की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रखता है मर्दों के अंदर। महिलाओं के अंदर जो डोज देते हैं शायद से उससे थोड़ा ज़्यादा डोज मर्दों को लगे। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके पीछे भी बहुत वजह है। सबसे पहले मर्दों का बॉडी वेट यानी वज़न औरतों के मुकाबले ज़्यादा होता है और इसीलिए थायराइड हार्मोन की जो दवा होती है मर्दों में ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। साथ ही साथ क्योंकि मर्दों की बेजल मेटाबॉलिक रेट यानी जो मेटाबॉलिज्म जिसको कहते हैं वो औरतों के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा होती है, इसकी वजह से मर्दों में ये हार्मोन की रिक्वायरमेंट भी थोड़ी ज़्यादा आती है। तो ये टेस्टोस्टेरोन थायराइड के रिप्लेसमेंट की बात हुई। साथ ही साथ अक्सर हमने देखा है कि जब भी मर्दों को टी थ्री वाला हार्मोन प्रिस्क्राइब किया जाता है तो उनके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन में ज़्यादा अच्छा इम्प्रूवमेंट आता है और मर्दों टी थ्री वाले हार्मोन को ज़्यादा अच्छे से मेटाबोलाइज और यूटिलाइज भी कर पाते हैं। लेकिन अगेन क्या डोज और कौन सी मेडिसिन आपके लिए एप्लीकेबल होगी आपके डॉक्टर उसको रिकमेंड करेंगे। अब चलते हैं आपके मर्दाना हार्मोन की तरफ। तो सबसे पहले आपके डॉक्टर आपके थायराइड को स्टेबलाइज करेंगे, क्योंकि अगर आपका थायराइड ही स्टेबलाइज नहीं होगा और वैसे केस में अगर हम आपके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की ट्रीटमेंट शुरू करेंगे तो शायद से आपको उतना बेनिफिट ना हो। साथ ही साथ अगर आपका थायराइड डिस्टर्बेंस में है तो प्रोलैक्टिन हार्मोन भी डिस्टर्ब होता है और उसके वजह से भी टेस्टोस्टेरोन कम आता है। इसीलिए डायरेक्टली हम टेस्टोस्टेरोन की ट्रीटमेंट पे जंप ना करके पहले हम आपका थायराइड को स्टेबलाइज करेंगे। देखिए, थायराइड हार्मोन जो है हमारे पूरे बॉडी का सबसे महत्वपूर्ण हार्मोन है और सबसे महत्वपूर्ण हार्मोन में ही अगर गड़बड़ रहेगी तो आगे के हार्मोन्स में भी गड़बड़ आ सकती है। इसीलिए सबसे पहले थायराइड को स्टेबलाइज करेंगे। जैसे ही थायराइड आपका स्टेबलाइज होता है ऑटोमेटिकली प्रोलैक्टिन और टेस्टोस्टेरोन स्टेबलाइज होना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर थायराइड स्टेबलाइज हो चुका है उसके बावजूद आपका प्रोलैक्टिन या तो फिर आपका टेस्टोस्टेरोन स्टेबलाइज नहीं हुआ है तो वैसे केसेस में आगे की दवाइयाँ दी जाती हैं। प्रोलैक्टिन को कम करने के लिए कैबरगोलिन है, ब्रोमोक्रिप्टिन है, ऐसी दवाइयाँ दी जाती है। और अगर टेस्टोस्टेरोन कम है तो ये हम जानेंगे कि ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम क्यों है और उसको स्टेबलाइज करेंगे।
अगर आपका इंसुलिन लेवल ज़्यादा है तो वैसे केसेस में हमें इंसुलिन भी स्टेबलाइज करना ज़रूरी है, क्योंकि इंसुलिन अगर गड़बड़ी में रहेगा तो टेस्टोस्टेरोन कम ही रहेगा, तो अगेन ट्रीटमेंट काम नहीं करेगी। तो इंसुलिन को स्टेबलाइज करने के बहुत अच्छे तरीके हैं। लाइफस्टाइल जो है वो सबसे महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। तो लाइफस्टाइल में आप ये चेक कीजिए कि आप किस तरीके का खाना खा रहे हैं, क्या आप ज़्यादा प्रोसेस खाना तो नहीं खा रहे, ज़्यादा पैकेजिंग वाला खाना तो नहीं खा रहे, हाई कार्बोहाइड्रेट वाला अगर खाना खाएंगे तो आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस ज़्यादा रहेगा। साथ ही साथ ये भी चेक कीजिए कि आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी कैसी है। अगर आप बहुत ज़्यादा बैठक वाला जीवन जी रहे हैं, सेडेंट्री लाइफ ले रहे हैं, तो आपका इंसुलिन लेवल ज़्यादा रहेगा, यानी फिज़िकल एक्टिविटी पे भी ध्यान देना पड़ेगा। साथ ही साथ आपके जो स्ट्रेस लेवल है उस पर भी ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर स्ट्रेस लेवल ज़्यादा है तो उसके वजह से इंसुलिन लेवल और कॉर्टिसोल दोनों में दिक्कतें आती है और दोनों थायरॉइड टेस्टोस्टेरोन को कम करते हैं। तो स्ट्रेस को भी आपको कम करना ज़रूरी है। फिर आ जाता है स्लीप, यानी कि नींद। अक्सर कम नींद के वजह से आपका टेस्टोस्टेरोन कम हो सकता है और इसीलिए स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इनफैक्ट जब आप सोते हैं तो आपके शरीर में और एक इम्पॉर्टेंट हार्मोन है मेलाटोनिन जिसको कहते हैं, उसका लेवल अगर सही रहेगा तो टेस्टोस्टेरोन लेवल भी सही होता है। यानी आप समझिए कि एक हार्मोन अकेला नहीं है, ये चेन ऑफ हार्मोन से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और यही ब्यूटी है एंडोक्राइन सिस्टम की कि वो ऑर्केस्ट्रा की तरह काम करते हैं और एक दूसरे को बैलेंस में रखते हैं। तो जब आप होलिस्टिक लाइफ को चुनाव करते हैं तो आपके एक नहीं बल्कि सभी हार्मोन्स रेगुलराइज होने शुरू हो जाते हैं। फिर उसके बावजूद अगर ये सब करने के बाद में आपका अगर इंसुलिन लेवल कम नहीं आ रहा है तो वैसे केसेस में डॉक्टर्स आपको इंसुलिन स्टेबलाइजिंग वाली कुछ दवाइयाँ इस्तेमाल करने को कह सकते हैं, जिसमें आ जाती है मेटफॉर्मिन है, बर्बरीन है, क्रोमियम है, अल्फा लाइपोइक एसिड है, ऐसे कुछ मेडिकेशंस का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अगर आपने इंसुलिन लेवल को स्टेबलाइज किया तो भी आपका टेस्टोस्टेरोन ठीक हो जाएगा। फिर बढ़ते हैं एस एच बी जी वाले प्रोटीन की तरफ, जो बन के आया है लिवर में से। जी हाँ, क्योंकि अगर एस एच बी जी हार्मोन में ही गड़बड़ है तो कितना भी सही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन प्रोडक्शन रहेगा फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। और इसीलिए लिवर हेल्थ पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये प्रोटीन जो है मेनली लिवर में से ही आता है। तो अगर आप दारू का सेवन कर रहे हैं तो उसको आपको कम करना है, फैटी लीवर जैसी समस्या है तो उसको भी आपको रेगुलराइज करना पड़ेगा। और भी चेक कर लीजिए कि आपको और कोई प्रकार का लिवर प्रॉब्लम तो नहीं है, जैसे कि हेपेटाइटिस का इन्फेक्शन।
ठीक है, जब ये सब स्टेबलाइज कर दिया फिर बढ़ेंगे हम अल्टीमेट ट्रीटमेंट जो है टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसको हम टीआरटी के नाम से भी जानते हैं। तो टेस्टोस्टेरोन की दवा का डोज जो है वो आपकी उम्र के हिसाब से, आपके बॉडी वेट कितना है और आपका टेस्टोस्टेरोन का लेवल कितना है उस पर डिपेंड करता है। टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट बहुत सारी तरह से होता है। अनफॉर्चुनेटली जो ओरल ट्रीटमेंट है वो उतनी ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होती क्योंकि अक्सर ये लिवर में प्रॉब्लम्स लेके आती है और इसीलिए टेस्टोस्टेरोन को ठीक करने के लिए इंजेक्शंस सबसे ज़्यादा बेटर ऑप्शंस में माने जाते हैं। ऑफ कोर्स कुछ ऐसी क्रीम्स है, कुछ ऐसे स्किन के पैचेस है जो अवेलेबल है मार्केट में, लेकिन जितना हमने प्रैक्टिकली देखा है, जितना इंजेक्शन बेनिफिट देता है उतना और कोई थेरेपी इतना बेनिफिट नहीं देती। तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिप्लेसमेंट भी आपके केस में एप्लीकेबल हो सकता है। जैसे कि मैंने ये वीडियो के ट्रीटमेंट में सीरीज़ में बताया, उसी प्रकार टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट को हम हमेशा आखिरी फॉर्म रखेंगे, बिकॉज पहले के अगर हार्मोन्स की गड़बड़ है, अगर हम उसको ही ठीक नहीं करेंगे और डायरेक्ट फाइनल स्टेज पे आ जाएंगे तो शायद से आपको उतना बेनिफिट ना हो। और इनफैक्ट कभी कभार हम सीरीज़ के स्टार्टिंग के जब भी ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो अक्सर हमें फाइनल स्टेज टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट की तरफ जुड़ना भी नहीं पड़ता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये है थायराइड और टेस्टोस्टेरोन। ऑलवेज रिमेंबर, हाइपोथायरॉयड और हाइपोगोनाडिज्म काफ़ी कॉमनली जुड़े हुए हैं और अक्सर एक दूसरे को मास्क कर देते हैं क्योंकि दोनों के लक्षण सेम हैं। तो अगर आपको यही सब लक्षणें रह रहे हैं और अगर आपको हाइपोथायरॉयड है तो प्लीज़ चेक कीजिए कि क्या आपका टेस्टोस्टेरोन तो सही है या नहीं, और अगर सही नहीं है तो आप उसको ठीक कीजिए ताकि आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ में इम्प्रूवमेंट आए और आप ये नहीं सोचते बैठे कि थायराइड की वजह से हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। ठीक है, तो मैं आशा करती हूँ आज के इस वीडियो के बाद में आपको कुछ अच्छी नई और सही जानकारी हासिल हुई। अगर हाँ तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक कीजिए। अगर आपके कोई भी निजी पर्सनल सवाल है जिसका जवाब आप ढूंढ रहे हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं हर एक कमेंट को पढ़ते रहती हूँ और जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश भी करती हूँ। अगली बार वापस मिलेंगे, तब तक अपनी सेहत का ख्याल रखिए। नमस्ते।